हेलो, नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। मैं हूं आपका दोस्त, आपका होस्ट shubhendra singh chauhan, आप लोगों का स्वागत करता हूं इस क्लास के अंदर। तो चलिए थोड़ा सा इतिहास में चलते हैं। दिसंबर 2020, इस दौरान में आपको देखने को मिला कि चाइना के अंदर सबसे पहला केस पाया गया। 27 जनवरी 2020 भारत के अंदर कोविड 19 का पहला केस पाया गया। जनवरी 2020 के अंदर कोविड 19 को ग्लोबल कंसर्न घोषित किया गया और मार्च आते आते यही कोविड 19 एक वैश्विक महामारी बन गया, एक पेंडेमिक बन गया, जिस दौरान में पूरा विश्व इस कोविड 19 से त्राहिमाम त्राहिमाम कर रहा था। भारत के अंदर आज तक 4.53 लाख लोगों की डेथ हुई और 3.41 करोड़ लोगों को ये कोविड 19 की बीमारी हुई, जिसके अंदर जिसी दौरान में शुरू हुआ दुनिया का सबसे बड़ा vaccination प्रोग्राम, जिसके अंदर कोविशील्ड को दिया गया सबसे पहले इमरजेंसी यूज ऑथराइजेशन, फिर कोवैक्सीन को मिला और उसके बाद स्पुतनिक 5, जॉनसन एंड जॉनसन और मॉडर्ना को भी दिया गया emergency use authorisation by the Central Drug Standard Control Organisation द्वारा। तो चलिए दोस्तों, अब बात करते हैं इसी ड्राइव के बारे में, क्योंकि हाल ही में भारत के अंदर 100 करोड़ वैक्सीन जो है वो लोगों को लग चुके हैं। तो दोस्तों, मैं shubhendra singh chauhan आप लोगों का स्वागत करता हूं इस क्लास के अंदर 100 करोड़ vaccination प्रोग्राम के इसके अंदर, जिसके अंदर हम लोग बात करेंगे कि कोविड 19 का ये जो vaccination प्रोग्राम था इसके अंदर क्या खासियत थी। साथ में हम लोग बात करेंगे कि ये जो vaccination प्रोग्राम था इसके इंपॉर्टेंट प्रिंसिपल क्या थे और क्या साइंटिफिक चीजों को यहां पर प्रयोग किया गया। तो चलिए दोस्तों, S R C ten Telegram group पे और pathfinder टेलीग्राम ग्रुप के ऊपर आप मेरे साथ जुड़ सकते हो। क्लास की सारी अपडेट और पीडीएफ आपको यहाँ पर मिल जाती है। रोज सुबह 8 बजे द हिंदू का एनालिसिस मेरे द्वारा लिया जाता है। रोज सुबह 11:30 बजे पॉलिटी की क्लास मेरे ही द्वारा स्पेशल क्लास पे ली जाती है, तो आप वहां पर भी मेरे साथ में जुड़ सकते हो। तो चलिए दोस्तों, सबसे पहले बात करते हैं कि ये vaccination के की पिलर क्या थे, महत्वपूर्ण पिलर क्या थे। तो अगर मैं इसके बारे में बात करूं तो किन कारणों से, क्या प्रिंसिपल थे जिनके कारणों से vaccination की ड्राइव इतनी सक्सेसफुल रही। तो उसके अंदर सबसे पहली चीज थी कि हम लोगों ने यूनिवर्सल प्रोग्राम अप्रोच को यूज किया, जिस दौरान में 18 साल से कोई भी ऊपर का व्यक्ति था उसको हेल्थ सेंटर के अंदर, जो सरकारी हेल्थ सेंटर थे वहां पर फ्री ऑफ कॉस्ट वैक्सीन लगाया गया। जब फ्री ऑफ कॉस्ट वैक्सीन लगाया गया तो गरीब से गरीब व्यक्ति ने भी वैक्सीन लगाने की तरफ आगे पहल की, जिस दौरान में सारे लोगों को वैक्सीन जो है वो इफेक्टिव रूप से लग पाया। ज्यादा लोगों का पार्टिसिपेशन आपको देखने को मिला। हम लोगों को इस बार देखने को मिला आत्मनिर्भर भारत, सेल्फ रिलायंस भारत। इस बार वैक्सीन के लिए भारत किसी और के ऊपर डिपेंडेंट नहीं रहा। इस बार क्या किया गया, इस बार किया गया कि सरकार के द्वारा पैसे दिए गए, सरकार के द्वारा साइंटिफिक अप्रोचेस दी गई, सरकार के द्वारा साइंटिफिक टेक्नोलॉजी के अंदर प्रमोशन मिला। उस दौरान में देखने को मिला कि vaccination जो है वो इंडिजीनस यानी कि भारत के अंदर ही डेवलप हुई। इतना ही नहीं, आप देखोगे तो जब वैक्सीन डेवलप हो गई तो उसके बाद इस वैक्सीन को लगाने के अंदर ज्यादा झंझट नहीं हुआ। इस दौरान में ज्यादा भीड़ भाड़ वगैरह नहीं लगाई गई।
एक प्रॉपर मैनेजमेंट देखने को मिला। ये प्रॉपर मैनेजमेंट के पीछे का कारण था, एक था प्रायोरिटाइजेशन ऑफ द बेनिफिशियरी। हम लोगों ने ऐसा नहीं किया कि सब लोगों को बोला आओ और वैक्सीन लगा लो, सबसे पहले लेयर दर लेयर लोगों को बुलाया। सबसे पहले हेल्थ केयर वर्कर को बुलाया कि आपके ऊपर सबसे ज्यादा खतरा है, आप आइए। उसके बाद बुजुर्गों पे, उसके बाद फिर आपको एडल्ट देखने को मिलेगा और अभी चाइल्ड के अंदर, अभी बच्चों के अंदर भी वैक्सीन लगाने की बात की जा रही है। तो लेयर दर लेयर किया गया ताकि वहां पर भीड़ ना लगे। एक प्रॉपर मैनेजमेंट देखने को मिला कोविड नाइनटीन के vaccination के अंदर, जिसके अंदर हम लोगों ने एक डिजिटल इंटरफेस बनाया कोविन करके, जिस दौरान में सर्टिफिकेशन आसानी से डाउनलोड हो पाया। सर्टिफिकेशन के लिए आपको लाइन में नहीं लगना पड़ा, स्लॉट के लिए आपको लाइन में नहीं लगना पड़ा, मैनेजमेंट जो है वो आसानी से हुआ। इतना ही नहीं, थोड़ी ट्रांसपेरेंसी आई, थोड़ा समझ में आया कि vaccination किसने लगाया है, कौन बाकी है। इतना ही नहीं, आपको देखने को मिलेगा इस बार one earth one health approach का प्रयोग भारत द्वारा किया गया और इसको काफी ज्यादा फैलाया भी गया। विश्व के जितने भी देश थे जिनके पास वैक्सीन नहीं था, भारत ने मैत्री प्रोग्राम के जरिए, कोवैक्स प्रोग्राम के जरिए अपने द्वारा वैक्सीन पहुंचाया, जिस दौरान में आपको देखने को मिला कि आज के समय पे पंचानवे से ज्यादा देश ऐसे हैं जो भारत के दिए हुए वैक्सीन लगा चुके हैं। इतना ही नहीं, भारत ने कंसल्टेटिव और कोलैबोरेटिव अप्रोच अपनाई। क्या थी कंसल्टेटिव और कोलैबोरेटिव अप्रोच? इसके अंदर आपको देखने को मिला कि भैया भारत के अंदर अलग-अलग स्टेक होल्डर्स हैं, कोई साइंटिस्ट है तो कोई एक्सपर्ट्स है, जितने भी लोग थे उन सबको इंक्लूड किया गया, चाहे वो हेल्थ वर्कर हो, चाहे वो साइंटिस्ट हो, चाहे वो एक्सपर्ट हो, चाहे वो सफाई कर्मचारी क्यों ना हो, लोगों को इंक्लूड किया गया। मतलब एक कंसल्टेटिव और कोलैबोरेटिव अप्रोच अपनाई गई। और ये सारे जो प्रिंसिपल बनाए गए, इनको जब लागू करने की बात आई तो ऐसे ही नहीं किया गया। आपको देखने को मिलेगा कि हर एक चीज के लिए साइंटिफिक तरीके भारत सरकार द्वारा प्रयोग किए गए। जैसे कि आपको देखने को मिलेगा national task force for focus research Bharat ने अलग से बनाई थी अप्रैल 2020 के अंदर। इसका काम क्या था? इसका काम यह था क्योंकि अप्रैल 2020 तक vaccination बना नहीं था, इसका काम था भारत के अंदर vaccination की रिसर्च को प्रमोट करना, इंकरेज करना, वैक्सीन के डेवलपमेंट के ऊपर काम करना, वैक्सीन नहीं तो किसी और ड्रग के ऊपर काम करना, डायग्नोस्टिक करना या फिर वैक्सीन बनाना। वैक्सीन का सारा काम जो है वो इस साइंटिफिक ऑर्गेनाइजेशन को दिया गया। इतना ही नहीं, जब वैक्सीन बन गया तो उसके बाद national expert group for vaccine administration दिया बना। इसका काम क्या था? इसका काम था अगस्त 2020 से इसका काम शुरू हुआ, जिस दौरान में इसका काम था एक्शन प्लान डिसाइड करना, किस तरीके से लोगों को वैक्सीन लगेगा। इसने सारी बेस्ट प्रैक्टिस विश्व में जितनी भी थी वो सब निकाली। इसने जो नए नए साइंटिफिक एविडेंसेस थे उनको निकाला और उनके जरिए vaccination के अंदर मैनेजमेंट करने की कोशिश की, जिसके अंदर आपको प्रायोरिटाइजेशन, डिजिटलाइजेशन जैसे प्रोग्राम का यूज देखने को मिला। इतना ही नहीं, आपको देखने को मिलेगा an empowered group on vaccine administration for COVID nineteen इगवाक।
इगवैक जनवरी 2021 के अंदर बनी थी। जनवरी 2021 के अंदर ये बनी थी, जिस दौरान में कोविड 19 के वैक्सीन लगना शुरू हुए थे। इसका काम था टेक्नोलॉजी का बेहतर रूप से प्रयोग करना ताकि vaccination इंक्लूसिव हो, हर घर तक पहुंचे, लोगों तक पहुंचे। इसका काम था वैक्सीन के प्रोग्राम को सिंपल और स्केलेबल बनाना। इसका काम था वैक्सीन को ट्रांसपेरेंट बनाना, जो भी लोग हैं उनको ट्रांसपेरेंसी मिले, जो रास्ते भर के अंदर वैक्सीन जाता है वो तापमान मेंटेन रह रहा है कि नहीं, वो चीज कैसे देखी जाए, वहां पर कैसे टेक्नोलॉजी का प्रयोग किया जाए, ये सारी चीज जो है वो इस ग्रुप का काम था। उसके बाद आपको देखने को मिला national technical advisory group on immunisation. ये एक स्टैंडिंग टेक्निकल सब कमेटी थी जो कोविड 19 वर्किंग ग्रुप के रूप में उभर के आई थी। इसका काम क्या था? इसका काम था टेक्निकल मैटर पे एडवाइस देना, जैसे कि कितने इंटरवल में डोज देना है, जैसे कि कितने कॉन्ट्राडिक्शन यूज करना है, जैसे कि vaccination कौन से स्पेसिफिक ग्रुप को कब देना है। कुछ ग्रुप जो थे उनको शुरुआत के अंदर vaccination देने की बात नहीं की गई थी, मना कर दिया था कि इनको vaccination नहीं लगाना, तो उनके ऊपर कैसे रिसर्च की जाए और उनको कैसे वैक्सीन दिया जाए, इन सारी चीजों के ऊपर काम करने का काम इस नतागी का था। इन सारी चीजों के चलते भारत के अंदर आपको देखने को मिला कि आज 100 करोड़ डोज पूरे हुए, जिस दौरान में आपको 75% तक India के ऐसे एडल्ट पॉपुलेशन देखने को मिलेगी जो आज वैक्सीन लगाने को एलिजिबल थी और एटलीस्ट वन डोज लग गया। दो डोज लगने वाली एडल्ट पॉपुलेशन आपको 31% के आसपास देखने को मिल जाएगी। जिसके बाद आपको देखने को मिला कि भारत के लिए एक और माइलस्टोन पूरा हुआ, जिस vaccination की ड्राइव में, जिस कोविड 19 के अंदर भारत एक वर्ल्ड लीडर के रूप में उभर के आ रहा था, उस भारत का एक और माइलस्टोन पूरा हुआ, जिस दौरान में भारत ने 100 करोड़ डोज पूरे किए। पर याद रखें कि इन सारे माइलस्टोन को पूरा करने में कुछ लोगों के बड़े सेक्रीफाइस हैं। जी हाँ दोस्तों, कई सारे कोविड वॉरियर ने, कई सारे कोरोना वॉरियर्स ने अपनी जान भी यहाँ पर गंवाई है। कई सारी ऐसी भी कहानियां हैं कि लोग और डॉक्टर सालों सालों तक, महीनों महीनों तक अपने घर नहीं गए ताकि लोगों की सेवा कर सके। I want to salute to all this Covid worker. और अगर आप लोगों को भी कहीं पे कोविड वॉरियर्स दिखें तो एक बार thank you जरूर बोल देना, क्योंकि शायद आज इन्हीं की वजह से हम लोग जिंदा हैं। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही रखते हैं। That's all from my side. Thank you and have a nice day. Lecture को लाइक करना मत भूलना। और, और, और सुनो, कॉम्बैट पे 15% तक का डिस्काउंट चल रहा है। कॉम्बैट हर संडे को होता है। अगर कोई भी कॉम्बैट को अटेंड करता है तो उसको 15% तक Unacademy के ऊपर डिस्काउंट मिलेगा और 10 करोड़ रुपए तक के प्राइस मिलेंगे। उसके बाद अगर आप Unacademy के ऊपर सब्सक्राइब करते हो और कोड यूज करते हो एस आर सी टेन, तो आपको Unacademy के ऊपर डायरेक्ट 10% का डिस्काउंट मिलेगा।
ये मेरा कोड है, Unacademy की दुनिया में मैं एस आर सी टेन नाम से जाना जाता हूं, तो जाइए और यूज करिए एस आर सी टेन, क्योंकि जब आप इस कोड को यूज करते हैं तो दोस्तों दिल मेरा भी धड़कता है। ठीक है दोस्तों, चलते हैं। जय हिंद, जय भारत।